हेलो दोस्तों आज हम लिखने वाले हैं महात्मा गांधी जी के उपर निबंध चार सो सब्दों में और दोस्तों अगर या निबंध आपके लिए हेल्फुल होगा तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं निबंध महत्मा गांधी महत्मा गांधी एक महान सौंतरता सेनानी थे जिन्होंने अपने पूरे जीवन को भारत की सौंतरता के लिए संघर्श में बिताया था महत्मा गांधी जी को भारत में बापू या राष्ट पिता के रूप में जाना जाता है उनका पूरा नाम मोहन दास करमचंद गांधी है और उनका जन्व 2 अक्टूबर 1879 में पोरबंदर गुजरात भारत में हुआ था दो अक्तूबर के दिन भारत में गांधी जैन्ती के रूप में मनाया जाता है वे एक ऐसे महापुरुष थे जो अहिंसा और समाजिक एक्ता पर विश्वास करते थे उन्होंने भारतियों को सौदेशी वस्तूओं के प्योग के लिए प्रेरित किया और विदेशी वस्तूओं का बहिश्कार करने के लिए लोगों को प्रेरित किया आज भी लोग उन्हें उनके महान और अतुल्य कारियों के लिए याद करते हैं वे भारतिय संस्कृति में अच्छोत और भेदभाव के प्रंपरा को नश्ट करना चाहते थे और बेटेश सासन से भारत को सौतंत कराना चाहते थे उन्होंने भारत में अपनी पढ़ाई पूरी की और कानून के अध्यन के लिए इंग्लेन चले गए वहां से गांधी जी एक वकील के रूप में भारत लोटाए और भारत में कानून का अभ्याश करना शुरू कर दिया गांधी जी भारत के लोगों को मदद करना चाहते थे जो बेटेश सासन द्वारा अपमानित और दुखी थे भारत में गांधी जी एक सरच्छी के रूप में भारतिय राश्ट्रे कॉंगरेस में सामिल हो गए महात्मा गांधी जी भारत सौरतंतरता अंदोलन के महान नेता थे जो भारत की सौरतंतरता के लिए बहुत संघर्ष करते थे उन्होंने 1930 में नमक सत्याग्रा या दांडी माच का नित्रतु किया उन्होंने और भी कई अंदोलन किये उन्होंने भारत की सौरतंतरता के लिए बिटिश शासन के खिलाफ काम करने के लिए बहुत से भारतियों को प्रेरित किया था एक महान सौत अंतरता सेनानी के रूप में उन्हें कई बार जियल भेज दिया गया था लेकिन कई भारतियों के साथ उनके बहुत सारे संगरस्तों के बाद उन्होंने भारतियों के न्याज संगतता के लिए द्रीचिस असंके खिलाफ लडाई जारी रखिए और अंत में महात्मा गांधी और सभी सौतंतरता सेनानियों की मदद से भारत 15 अगस्ट 1947 को भारत सौतंतर हो गया था लेकिन 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी का निधन हो गया था महात्मा गांधी की हत्याव नाथुराम गोडसे ने की थी महात्मा गांदी की एक महान सौतंतता सैनानी थे जिन्हें उनके योगदान के लिए उन्हें हमेशा याद रखा जाएगा